प्रशब राशी आज खत्म हो सकती है रुका हुआ धन आपको मुश्किल से मिलेगा नए काम में कोई पैसा ना लगाए शुबरंगोगा आपके लिए गेर हुआ आज सफेद कपड़े का दान जरूर करें मितुन राशी प्रॉपर्टी में निवेश नहीं करना है व्यापार का नया आवसर आपको मिलेगा व्यापारे किस्थल की सफाई पर आप जरूर ध्यानते हैं शुबरंगे आपके लिए हरा आज हरीफल सबजी का दान जरूर करना है वो महाउपाय आपके साथ साजा करते हैं आपकी धन की स्थिती को अच्छा कर सकता है आज शुकरवार का दिन है तो भाई देवी लक्षमी को मखाने के खीर बनाईए और थोड़ी सी उसमे लाईची डाल दीजिए देवी जी को भोग लगाईए और ये खीर जो है छोटी कन्याओं को खिलाईए प्रशाद के रूप में आशिरवाद के रूप में थोड़ी सी खीर अपने घर में रख लीजिएगा लक्षमी चालिसा का पाट करने के बाद ही उसका प्रशाद आप ज़रूर लीजिए आज के दिन इस उपाय को एक बार मात्र आज के दिन करने से ही आप देखेंगे आपकी धन की स्तिती अच्छी हो गई है करकराशी, नए कारोबार में निवेश ना करें नौकरी में तरक्की का योग है परिवार में सुख शांती बनाए रखे सुखों में व्रद्धी होगी सिंगराशी, नौकरी में बदलाव हो सकता है आज किसी उच्छ अधिकारी से आपको लाब मिलेगा, मदद मिलेगी उधार दिया हुआ पैसा भी आज आपको मिल सकता है शुखराशी, आज लाल मसूर का दान जरूर करें कन्यराशी, नए कारिये को करने में आलस से ना करें संतान के कारण चिंता बढ़ सकती है मेहमान आने का योग बना हुआ है शुखरंगे आपके लिए लाल, आज चंदन का तिलक जरूर करें आई अब बात करते हैं उस महाँपाई की जो आजीविका की समस्या को खत्म करेगा मित्रो माथे पर रोली का तिलक लगा कर लाल चंदन की माला से ओम गंगण पते नमहा मंत्र का तीन माला जाब कर लीजिए यह मंत्र आपकी आजिविका की बड़ी से बड़ी समस्या को नेस्ट कर सकता है आई अब बात करते हैं तुला वरिष्टिक धनूराशी के देनिक राशिक फलकी तुला राशी महतुपून काम आज बिगड सकता है मित्र से मदभेत खत्म होंगे कारोबार में आज व्यस्तता बनी रहेगी शुबरंगे आसमानी आज शिर्म मंत्र का जाब जरूर करें ग्रश्चिक राशी व्यापार में परिवर्तन से नुकसान हो सकता है तो कोई चेंज मत करिये सेहत में थोड़ा उतार चड़ाव होगा धन खर्च पहले से बढ़ेगा शुबरंगे आपके लिए लाल आज हनुमान उपासना जरूर करें धनुराशी विवाँ में देरी से बात बिगड सकती है सेहत का ध्यान रखीएगा रुके उए धन की प्राप्ती होगी शुबरंगे पीला आज पीली मिठाई का दान जरूर करिए देखिए थोड़ा सा शुद मेथी लीजिए रात में भिगो दीजिए पीने वाले पानी में और सुबह खाली पेट उसका जल और मेथी दोनों का ही सेवन करिए बढ़ते हुए वजन को आप कंट्रोल कर पाएंगे वात की समस्या कम होगी जोडों का दर्द कम होगा इतना अद्बुद ये उपाएंगे आई अब बात करते हैं मकर कुमीमीन राशी के दैनिक राशी फलकी मकर राशी चेहरे की समस्या पहले से कम होगी परिवार के वाद विवाद खत्म होंगे धन किसी को उधार बिलकुल ना दें शुबरंगे आपके लिए गेरुआ आज गंग मंत्र का जाब जरूर करिएगा कुम राशी नई संपति खरीदने का योग है मित्रों का भरपूर सा योग मिलेगा अचानक धन लाब भी होगा शुबरंगे आपके लिए नीला आज साथ अनाज का दान जरूर करें मीन राशी अन्तिम राशी काम का बोज पहले से कम हो जाएगा नौकरी में परिवर्तन बहुत सोच कर करना है धन प्राप्ति का प्रबल योग है शुबरंगे आपके लिए मरून आज दुर्गा कवच का पाट जरूर करिए पात करते हैं उस अचूक और सिद महा उपाई की जो हर दुख परिशानी और संकट से आपको बचा सकता है अपने घर की दक्षिन पूर्वी दिशा में यानि की आगने कौन में मिट्टी के दीपक में थोड़ा सा देशी कपूर रखिये दो चार उस पर लौंग रख दीजिए इसे जलाईए आज की दिन किया गया यह उपाए आपकी धन की समस्या के साथ ही हर नकारत्मक उर्जा से आपको बचा लेगा हर संकट से आपको जरूर बचाएगा